जैसे दूदी भोपला बहुत अगूत है, ऐसे ही बहुत अच्छी आउशद है 거죠 अगूत अगूत है, अगर गले का कोई भी त्रास हो गए sweet, बार-बार Elizabeth बच्चों को कई बार वो टांस Kण दर्द होता है, यह गले में सभी त्रास की सबसे अच्छी आउशद है हड़त लेने के दो तरीके हैं आप हड़त को गरम पानी में डाल के ले सकते हैं या गरम दूद में डाल के ले सकते हैं और हड़त में गाय का तूप मिला के भी ले सकते हैं ये दो तरीके से हड़त ली जाते हैं या तो पानी और दूद में लीजिए गरम करके और या तो मद म या गाय के तूप में गले के सभी रोगों में अदभुत काम होती है। मैंने आपको कहां बार बार खासी आती है, बार बार सर्थी होती है, बार बार जुपाम होता है, ये सभी के लिए औशदी है हरक। बच्चों को तॉंसिल की जितनी भी तकलीफ हैं, उसकी सबसे अच्छी आउशद है हरक। तॉंसिलाइटिस की तकलीफ में भी आप गौक्टर के पास जाएंगे, वो तुरन कहेगा ऑपरेशन कराओ, बच्चों के तॉंसिल काट के निकालो, कभी मत कराना है। उनको थोड़े गिन हड़क देंगे, हमेशा के लिए टॉंसिल की तकलीफ खतब होड़ेगे। और ज्यादा टॉंसिल की तकलीफ है तुछ बच्चों को, तो सूखी हड़क जो होती है, पाउडर के रूप में, उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर, चम्मच में हड़क भरिए, गले के अंदर तक चम्मच ले जाईए और छोड़ दीजा, बस पास साथ मिनट में ला रक्त का भी शोधन करती है, निय में तुरूप से हड़का दूद आप पीते रहें, या बच्चों को हड़का दूद पिलाते रहें, तो रक्त में कभी भी कोई दोश नहीं आता, रक्त में कोई विकार में आता, और रक्त विकार में हो तो शरीर में कोई रोग नहीं आता, पांच पूर एक साथ हरद में कहीं चोत लग गई है तुरंत हरद लगा दीजे कूल बन दो जाए सेवलल लगाने की जुर्त नहीं कोई एंस सब्सक्रीम लगाने की जुर्द और जिनके शरीर को को ये बात वान की विभीता से और ध्यान से सुने जिनके शरीर को रंग साफ करना और वर्य आपको अज़सा लगता है कि आपका रंग तोड़ा डार्क है निपर कला हैयं में यूभि को रख करना चाहते हैं रंग सारी बुरी दुनिया डूनीया में जो काम कभी भी थेर इन लभी नहीं कर सकती वो हरद कर से। कि वहीं आदाचंहच नेमित रूप से लेना पड़ेगा ज्यादादा दिन पर लेना पड़े। फेड लबली तो कुछ नहीं करती। मैंने फेर लबली को लगा के देखा एक मशी को, चार साल रिगण रिगण के वह मशी अभी भी काली की ते, इसलिए फेर लबली तो कुछ भी नहीं करती। यह भगवास है और टीबी में बोगस जाहिरा है। और महेंगी इतनी आती है फेरल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की तो हिसाब निकालेंगे तो 1600 रुपई किलो आती है अभी 1600 रुपई किलो की फेरल लबली लाएं उससे अच्छा है 20-25 रुपई किलो हड़ ले आई उसकी ताकत बहुत है और आपको एक और महीति देता हूं जिनक और शरीर की तकलीफ ऐसी है कि सूरी के प्रकाश में थोड़ा भी निकलें तो त्वचा में जलन होने लगती है इन सब लोगों को मेरी मिंति है कि हड़व लगा के आप बाहर निकलिए कभी भी त्वचा में जलन नहीं होगी संबर्ण कभी भी नहीं होगा सन इस्ट्रोक अबीढ़ती हो है इसे लोग जिनको जीवन में भ्रम्चरी का पालन करना है अपने शरीर की शक्ति और वीरिय को सुरक्षद रखना को तो इसी अदूत उप्योग है दुनिया की सब्से खतर ना होती है वो हड़त से ठीक होती है और उसका नाम है cancer आप माहिती है आपको हड़त अमेरिका में पेटेंट करा दी तर्थे अमेरिका सरकार में और सारे पेटेंट में और यह सारे अपीयोग लीली हड़त कहते हैं आंपा हड़त कहते हैं ताजा हड़त कहते हैं जो खेत में से निकलके सीधे आते हैं उस हड़त की चट्पी बनाएं उसमें से रस निकलता है वो रस कैंसर के रूप में काम आता है कैंसर के किसी भी बरीज को जिसको गले का कैंसर है, पोट का कैंसर है, आहारमली का कैंसर है, ऐसे किसी भी कैंसर के बरीज को हड़त का रस मत मिला के देंगे, तो कैंसर में बहुत तेज काम करती है, अभी तक जितनी रिसर्च होई है दुनिया में हड़त कर, उन रिसर्च का य नहीं है कि पाकिस्तानी हरत में ये नहीं है भंगलादेशी हरत में नहीं है भारत की हरत diabetes तो हड़त आप घर में रखी ताजा हड़त मिले और घर में कोई कैंसर का मरीज हो तो उसका रस रिकाल के थोड़ा मत मिलाके उसको नेमित रूप से पिलाते दे और मत ना मिला सके किसी कारण से तो हड़त में गुर मिलाके काकवी मिलाके उसको देते